आप लोगों ने बहुत ही टाइफ का हैंगिंग प्लांट देखा होगा और मेरे पास भी देख सकतो कितना जादा हैंगिंग प्लांट का कलेक्सन है इधर भी एक टाइफ है उधर भी एक टाइफ है आप लोगों के पास या आप लोगों के घर पर भी बहुत ही टाइफ का हैं हैंगिंग पॉट पर एक को ऐसे वाला प्लास्टिक पॉट पर करेंगे और इसको नीचे बिठाने के लिए हलो गाईस आप देखरों ग्रिंड़ 2.0 मैंने दो जेट प्लांट बुला था इधर देख सेक तो दो जेट प्लांट है एक सीधा खड़ा है और एक हैंगिंग डाइप का है दोनों को आज हम करेंगे प्लांटिंग और जो हमारा इंस्रूमेंट है इधर सारा कुछ है अधर जो है अमारा एक है बुस्टार वो जो पहले पहले जो आता था ना भर्मी कॉम्पोष्ट वो जो अम गाउस के जो है डंग से काउड़ंग से तैयार करते थे वह जमाना चला गया है आप जो आ चुका है और जो आचुक्छा देख सकते हो दाना-दाना टाइप का है इसकोम मिट्टी के साधे थोड़ा करे मिक्स कर लेंगे जितना पाता है मैं इसको पहले भी यूज़ कर सकता हूं इसको भी की आज मिट्टी के साधे देंगे पेरा उसके लोग वीडियो देखते हो तो आपको है ङूंक के बारे में कि इसको आप अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिट्टी के साथ अब मैं शुरू कर रहा हूं पहला वाला जो है गोल्ड टाइप का मतलब हमारा हैंगिंग पॉट पर जो हैंगिंग बाला जेट प्लांट को करेंगे और इस पर भी फिल्टर देने का जरुद होता है फिल्टर आप जो डाल है वो नीचे की तरफ जुपके रहता है तूट सकता है बहुत हलका होता है लगने से तूट जाएगा अब देख सकते हो इसका आधा मिट्टी को हम मतलब निकाल देंगे क्योंकि यह पॉट बहुत ही छोटा है इसको जितना जरूरत है उतना कर देंगे इसका को मिक्स किया इससे बहुत ही अच्छा रूट भी आएगा आप जो है हमारा सॉइल मिक्स जो किया था उसको अब इस पर डाल देंगे कर दो देख सकतो है पहला वाला जो है हमारा फिटिंग हो चुका है जेट प्लांट अब इस पर क्लिप लगाएंगे यह वाला क्लिप को दिखाओ ज़रा इसको आपको पता ही होगा है है इसको भी इस पार पर लगा देंगे हमारा एक रेटी हो चुका है दिखाओ अच्छे से देख सकते हो यह जो है हमारा रेटी हो चुका है इस पर हम वाटरिंग कर देंगे देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है आप जो है दूसरा वाला करेंगे मेरे पास बहुत ही थाइप का जो हेंगिंगब्ल है इधर दो टाइप का मैं दिखा रहा हूँ मेरे नर्सरी पर और भी बहुत ताइप पर हैंगिंग पॉट अगर आपको हैंगिंग पॉट बनाना है या फिर कितने प्रकार का हैंगिंग पॉड होता है ओग आगर आपको देखना है तो आप लोग कमेंट करना मैं मेरे नर्सरी में फिलाल जितना हैंगिंग पॉड एविलेबल है उतना मैं आपको दिखाऊंगा और इसको भी मैं अच्छे से फिक्स कर लूँगा इसका नीचे का मिट्टी को इस पर बहुत ही ज्यादा रूट आया है और इसको फिक्स करकर इस पर बिठा लूँगा यह वाला पॉड पर यह पॉड भी बहुत ही अच्छा लगता है यह बेसिकली एक बॉनसाई टाइप का पॉड है और यह जो जेट प्लांट है बॉनसाई होता भी है हां हां होता है इसको भी आप लोग बॉनसाई करना कर सकते हो जेट प्लांट पर कोई फ्लावार ब्लावर कुछ होता है इसका जो है परते का स्टाइल यह होता है अच्छा इसका जो है बॉनसाई का वीडियो बाद में आएगा ठीक है आपने जो मेडिसीन यूज किया था है इसके बारे म अच्छा इस टाइब का दाना दाना होता है एक केजी के डबबा है वान केजी महेंगा आता है थोड़ा सस्ता आता है अच्छा यह थोड़ा महेंगा आता है क्योंकि इसका काम बहुत ही अच्छा होता है और आपको इसके बारे में भी जानना है तो आप लोग कमेंट करना इसके मतलब मैं और्गानिक का जितना भी मेडिसीन है उधर है हुमीक और जो ग्रोथ था बहुत सारा मेडिसीन मैंने यूज किया था रोज प्लांट पर या फिर मेरे चैनल पर आप लोग देख सकते हो मैं सोच रहा हूं कि इन सारा जो मेडिसीन है ना इन सारा मेडिसीन का ए दिखाते हैं गाइस देख सकतो हमारा जेट प्लांट फिनिसिंग कितना अच्छा लग रहा है देखने में कितना अच्छा लग रहा है इसको आप हम इसको जो है जुला देंगे उससे पहले देखो बहुत ही खुबस्रत लग रहा है यह बाला भी अगर आपको वीडियो पैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो आज के लिए इतना ही नमस्कार जैहिंद